कर दो दानातर वीडियो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं मेरा चैनल ओपन है और यहां पे आप कंटेंड भी देख रहे हैं कि जो हायरिंग से रिलेटेड है उसके भी वीडियो में अप्लोड कर रहा हूं और हैंड रेट और प्लेस्मेंट नोट से भी आपको मिल गाय होंगे उसके भी वीडियो सब है और मागर मैं स्क्रॉल करूं नीचे आपको देख सकते हैं कि व्लॉग जो इंजिनियरिंग स्टाफ होते हैं लाइफ कि सब प्लेस्मेंट से रिलेटेड हैं देखें मैंने एक पूरा प्लेलिस्ट बनाया हुआ है इसको जो भी लोग प्ले इस अगर आपने विज्टक चनल को सब्सक्राइब करें तो बात करें इस वीडियो की जैसा कि आपने थामनल देखा होगा तो आपको पता होगा कि मैं कौन सी बुक प्रवाइड करने वाला हूं इस वीडियो में आपको इस्क्रीन पर दिख रहा है जावा इस्क्रिप्ट और आपको ये भी दिख रहा होगा कि Title के है Tutorial Point अपने सही समझा कि ये Website का ही है Tutorial Point काफी Famous Website है इसमें Computer Science प्रवे इस त्टोइट होगे उनको पता होगा इस website के Computer Science related topics के courses के पूरे notes मिल जाते हैं तो इनोंने क्या है books भी निकालते है reading तुटोरियल पॉइंट क्या है कि उसमें to the point ज्यादा कुछ उसमें बड़ा चड़ा के नहीं रहता है तो तुद पॉइंट और भी action उसके operation क्या होते हैं कोई programming के language के वो सब mention किये हुए रहते हैं तो मैं अभी बताता हूँ कि इस book की खासियत क्या है तो जैसे मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो यह आपको पता जल जागा कि पुरिया table of content है इसमें क्या आपको देखने को मिलेगा syntax enabling यह जावा script का है जो web development के काम में आता है इसके अलावा हम HTML CSS भी यूज़ करते हैं तो उसको आप book से मत पढ़िये वह आप practice करिया और website से पढ़िये लेन operator यह पूरा तो content यह नीचे में दिखाता हूँ कि क्यों यह बूड़े to the point जैसे यह आप देख रहे हैं array तो array की पुरुवी property इन्होंने पुरा definition तो नीचे रहे गाई लेकिन यह पर देखिए इन्होंने पुरा लिखके रख दिया कि कौन से function यूज़ करने है array की property यह prototype पुरा सब इन्होंने mention करका date function यह सब तो इसलिए मैं यह book बोलता हूँ prefer करें कोई destruction नहीं है तो यह right side में देख से 388 page है वो भी to the point अब मैं content की तरफ जादा हूँ मैं और नीचे scroll करता हूँ तो यहाँ देखिए syntax लिखा तो इन्होंने पूरा definition देदी है क्या language होती है type कैसे पर उसका box में code भी दिया है और output भी तो इसमें हर programming language में output मिलेगा आपके इसलिए यह थोड़ा prefer करता हूँ मैं कोई भी other books रोने को यह 600-700 page हो उतना पढ़ तो पाते नहीं इतना कोई सीखने की जिरूत नहीं है आप जैसे जैसे company में जाएंगे project बनाएंगे तो आप सब सीख जाएंगे इसलिए basic knowledge के लिए tutorial point best option है आप website से पढ़िए या book से पढ़िए और मैं नीचे scroll करता हूँ तो आपको यह दिखेगा कि नीचे और कितना advance में गया है java script में यह देखिए है second value minute date date function कहा है यह property कहा है यह इन्होंने पुरा table form भी बनाया तो form validation कैसे करते हैं वो भी code इन्होंने पुरा java script में लिखके दिखा है तो यह थे हमारी first book अब move करते है second book की तरफ यह है javascript की second book eloquent javascript third edition इसके writer है नरेजीन हावर बेके यह book क्यों पढ़नी चाहिए वो तो basic था क्योंस में कोई example नहीं से ज्यादा day life example नहीं थे real world entity के example नहीं थे कोई drawing नहीं थी कोई pictures नहीं से तो अट्रेक्टिम नहीं रहता है और आपको deep में सीखना है अच्छा Polish tag यह फिर फ्रंटेंड बनना तो आपको एक अच्छी book पढ़नी चाहिए तो अब यह book purchase भी कर सकते है तो आपर में निचे अगर scroll नहीं जाएंगे डारेक हम content पर देखेंगे इंडेक्स पर मैं नहीं देखूंगा focus करूंगा तो यह देखें इन्होंने पूरा code दिखके दिया है एक function दिखके दिया है उसका फिर उपर explanation किया कैसे किया है इन्होर में निचे scroll करता हूं तो यह देखें पूरा code इनकों पूरा code प्रोजेक्ट से related प्रोजेक्ट बने हैं जो काम हुआ है जावास्रिप का तो उन्होंने पूरा link mention करके दिया है तो थोड़े हम स्टार्टिंग पर जाते हैं देखें यहां string function का कैसे क्या यूज होता है यह best book लेकिन पहले भूक आप वही prefer करें थोड़ा वह सीख जाएंगे आपको project अगर HTML से सीखे हुए है तो जासी सीखने में ज्यादा time बेस्ट मत करें करें और फिर आपको ज्याद के description में आप जाके वहां से download कर सकते हैं और अगर अभी भी आपने चानल का subscribe ने क्या है subscribe करें या आने वाले जो वीडियो रहेंगे computer science उस student के लिए हैं मैं वीडियो बनाऊंगा तो इस वीडियो में इतना है मिलेंगे अगले वीडियो में सब तक लिए सिया have a good day